नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के Cm Hemant सोरेन, पूर्व सीएम रघुवर दास ने दी दिवाली की शुभकामनाएं। दीपों के उत्सव दीपावली को लेकर चारों तरफ नजारा रोशनी से जगमग दिखा। मिट्टी के दिए व रंग बिरंगी लाइट से सजे घरों से गजब की खूबसूरती झलक रही थी। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन, पूर्व सीएम व उड़ीसा के राज्यपाल रघुवर दास, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता एवं राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश समेत कई गणमान्य ने राज्यवासियों को दिवाली की शुभकामनाएं दी है। Jharkhand के Cm Hemant सोरेन ने राज्यवासियों को दीपावली की शुभकामनाएं दी है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि प्रकाश उत्सव दिवाली पर आप सभी के जीवन को उमंग, उत्साह और सफलता के प्रकाश से भर दे। सभी स्वस्थ, सुखी, समृद्ध और खुशहाल रहे। वहीं प्रकाश उत्सव का पर्व दिवाली आप सभी के जीवन को उमंग, उत्सव और सफलता के प्रकाश से संपन्न कर दे। सभी स्वस्थ, सुखी, समृद्ध और खुशहाल रहे, यही कामना करता हूँ। दिवाली के पावन पर्व की ओर से अनेकों अनेक बधाई, शुभकामनाएं और जोहार। Jharkhand में अब मिल सकेगी 6000 मेगावाट बिजली। Jharkhand में पूरी क्षमता से बिजली आपूर्ति के लिए 116 ग्रिड सब स्टेशन की जरूरत है। हालांकि वर्तमान में केवल तिरपन ही कार्यरत है। ग्रिडों द्वारा राज्य में सत्ताईस हज़ार चार सौ पचपन एम वी ए बिजली की जरूरत है। फिलहाल अंठानवे सौ पचासी एम वी ए ही आपूर्ति हो पाती है। राज्य में समुचित तरीके से बिजली आपूर्ति हो सके, इसके लिए Jharkhand ऊर्जा संचरण निगम द्वारा तेजी से नए ग्रिड सब स्टेशन बनाने की दिशा में काम किया जा रहा है। बताया गया है कि 45 नए ग्रिड स्टेशन निर्माणाधीन है, जो एक दो वर्षों में चालू हो जाएंगे। वहीं 18 ग्रिड सब स्टेशन की योजना बनाई जा रही है। बताया गया है कि वर्तमान में इकतीस सौ मेगावाट तक बिजली की मांग चल जाती है, पर भविष्य में Jharkhand में 6000 मेगावाट बिजली की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए 116 ग्रिड आपूर्ति करने में सक्षम होंगे। आदिवासियों के ज्ञान और आजीविका प्रबंधन का अध्ययन कराएगी Jharkhand सरकार। Jharkhand सरकार आदिवासियों के पारंपरिक ज्ञान, पर्यावरण दर्शन और सतत आजीविका के लिए संसाधन प्रबंधन का अध्ययन कराएगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश के बाद डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान द्वारा यह कराया जाएगा। साथ ही पिछले चार साल में छोटे-छोटे मामले को लेकर जेल में बंद आदिवासी विचाराधीन कैदियों के मुक्त होने के बाद उनकी पुनर्वास की स्थिति का भी अध्ययन कराया जाएगा। पिछले चार वर्ष में बड़ी संख्या में विचाराधीन कैदी छोड़े गए हैं। टीआरआई के निदेशक डॉक्टर रणेंद्र कुमार ने बताया है कि एक शोध में विचाराधीन आदिवासी कैदियों के मुक्त होने के बाद उनके पुनर्वास की क्या स्थिति है, वो अभी क्या कर रहे हैं, इस सब का अध्ययन कराया जाएगा। डॉक्टर रणेंद्र ने कहा है कि आदिवासियों का एक बेहतरीन पारंपरिक ज्ञान रहा है, पर्यावरण के प्रति भी उनका एक दर्शन रहा है।
जीपीएस से लैस होगी Jharkhand की एम्बुलेंस। राज्य में 108 आपातकालीन एम्बुलेंस सेवा के तहत संचालित सभी एम्बुलेंस जीपीएस या जीआईएस से लैस हो जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने 108 सेवा प्रदाता एजेंसी ईएमआरआई जीएचएस को इस बाबत निर्देश जारी किया है। उन्होंने एजेंसी को एम्बुलेंस में जीपीएस जीआईएस सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। जीपीएस जीआईएस से एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचने में मदद मिलती है। जीपीएस का इस्तेमाल लोकेशन पता करने में होता है। यही नहीं, 108 एम्बुलेंस में कार्यरत चालक और हेल्पर अब ड्रेस में होंगे ताकि उनकी पहचान की जा सके। अपर मुख्य सचिव ने एजेंसी को निर्देश दिया है कि सभी एम्बुलेंस सदैव स्वच्छ व साफ सुथरी रखी जाए। एम्बुलेंस में कोई भी छोटी से छोटी त्रुटि का पता चले तो अविलंब दुरुस्त कराई जाए ताकि कोई बड़ा हादसा व छोटी त्रुटि बड़ी में नहीं बदले। दिवाली पर नेशनल हाईवे में काल बनी टनल, 40 जान फंसी। दिवाली के शुभ अवसर पर उत्तराखंड में एक दर्दनाक टनल में हादसा हुआ है। उत्तरकाशी यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर टनल में हादसा होने के बाद 40 लोग टनल के अंदर फंस गए। चिंता की बात यह है कि टनल के अंदर फंसे मजदूरों की पिछले 12 घंटे से ज़्यादा समय जिंदगी और मौत के बीच संघर्ष जारी है। टनल में फंसे अधिकांश लोग Jharkhand, उत्तर प्रदेश, यूपी, उड़ीसा, बिहार, पश्चिम बंगाल आदि राज्यों के रहने वाले हैं। टनल हादसे की सूचना मिलते ही जिला प्रशासन भी हाई अलर्ट मोड में आ गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ऑल वेदर रोड के लिए ऋषिकेश यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर टनल का निर्माण हो रहा था। रविवार सुबह करीब चार बजे भूस्खलन की वजह से टनल का एक हिस्सा धंस गया। टनल के धंसने की वजह से 40 मजदूर करीब 150 मीटर अंदर टनल में फंस गए। भूस्खलन के बाद सिलक्यारा की तरह से भूस्खलन हुआ है। जमशेदपुर में पुलिसकर्मियों के साथ एसएसपी और ग्रामीण एसपी ने मनाई दीपावली। दीपावली के शुभ अवसर पर एसएसपी किशोर कौशल ने पीसीआर और टाइगर मोबाइल के जवानों के साथ दीपावली मनाई। रविवार रात वे पुलिस कंट्रोल रूम पहुंचे और जवानों के बीच मिठाइयां बांटी व उन्हें दीपावली की बधाइयां दी। उन्होंने पुलिस कंट्रोल रूम से शहर में हो रही गतिविधियों का भी जायजा लिया। एसएसपी ने बताया कि दीपावली पर विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए पीसीआर और टाइगर मोबाइल के जवान लगातार पेट्रोलिंग कर रहे हैं। जो जवान त्यौहार के दौरान अपनों से दूर हैं, उनके साथ आज दीपावली की खुशियां बांटने की एक पहल की गई है ताकि उनका मनोबल ऊंचा रहे और लोगों को पुलिस से जो अपेक्षा रहती है उस पर सभी खरा उतरे। इस दौरान ग्रामीण SP Rishabh Garg, ASP law and order Sumit Agarwal और डीएसपी सीसीआर अनिमेश गुप्ता भी मौजूद थे।
Ranchi में 14 नवंबर तक के लिए नया रोड मैप तैयार। त्योहारी मौसम में जहां उत्साह व उमंग का माहौल कायम है, वहीं दूसरी ओर शहर में ट्रैफिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए रोड मैप भी तैयार किया गया है। दीपावली व काली पूजा के मद्देनजर 12 से 14 नवंबर तक विशेष ट्रैफिक रूट तैयार किए गए हैं, जिसमें हिनू की ओर से आने वाली वाहनों के लिए और नामकुम से हिनू की ओर जाने वाले वाहनों के लिए रोड मैप तैयार किया गया है। इनके अनुसार हिनू की ओर से आने वाले वाहन चालकों को एजी मोड़, मेकॉन चौक, अंबेडकर चौक, कमांडेंट आवास, राजा रानी कोठी, छप्पन सेठ होते हुए नामकुम जाना होगा। धनबाद में आतिशबाजी से बढ़ा प्रदूषण का लेवल। दिवाली की रात रविवार को धनबाद वासियों ने जमकर पटाखे फोड़े हैं। आसमान आतिशबाजी से नहा उठा। Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के दो घंटे की समय सीमा को नज़रअंदाज करते हुए देर रात तक पटाखों का शोर सुनाई देता रहा। लोगों ने दिन में जमकर पटाखों की खरीदारी तो की, शाम पाँच बजते ही पटाखा फोड़ना शुरू कर दिया। बोर्ड ने मात्र दो घंटे रात आठ से दस बजे तक ही पटाखा फोड़ने का निर्देश जारी किया था। इस निर्देश का पालन होता नहीं दिखा। दो की जगह सात घंटे तक जमकर पटाखे फूटे। शाम चार बजे से ही छिटपुट पटाखों की आवाज़ सुनाई देने लगी थी, लेकिन असली धूम धड़ाका शाम सात बजे के बाद शुरू हुआ। Jharkhand में सत्रह के बाद गिरेगा तापमान। राजधानी Ranchi में गुलाबी ठंड ने दस्तक दे दी है। लोगों ने जहां गर्म कपड़े निकाल लिए हैं, वहीं बाजार में भी गर्म कपड़ों की दुकानें सजने लगी है। बता दें, मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के अनुसार राज्य में अगले पाँच दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। सत्रह नवंबर तक राज्य के अधिकांश हिस्सों में आंशिक बादल छाए रहने की संभावना है, लेकिन इस दौरान मौसम के शुष्क रहने का भी अनुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार Ranchi और आसपास के क्षेत्रों में सत्रह नवंबर तक आंशिक रूप से बादल छाए रह सकते हैं। इस दौरान न्यूनतम तापमान 15 से 16 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है, जबकि अधिकतम तापमान 28 से 29 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की उम्मीद है। बाबूलाल मरांडी के बयान पर आग बबूला हुए झामुमो और कांग्रेस नेता। दिवाली का त्यौहार धूमधाम से मनाया गया, वहीं राजनीतिक बयानों के बम भी खूब फूट रहे हैं। पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उलिहातू यात्रा को लेकर बयानबाजी का दौर चलता रहा था। अब भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के एक बयान ने राजनीति को गर्मा दिया है। कांग्रेस और Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने बाबूलाल मरांडी के बयान को बचकाना करार देते हुए कहा है कि उन्हें ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स की आड़ में राजनीति करने की जगह जनता के मुद्दों पर पॉलिटिक्स करने की सलाह दी है। झामुमो नेता ने कहा है कि राज्य में हेमंत सोरेन की सरकार को अस्थिर करने के षड्यंत्र में बाबूलाल मरांडी भी शामिल हैं और चुनाव में जनता उनसे इसका हिसाब लेगी।
झामुमो और कांग्रेस ने उठाई सरना धर्म कोड और एचईसी के लिए पैकेज की मांग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को Jharkhand के खूंटी जिले के उलिहातू का दौरा करेंगे। राज्य स्थापना दिवस और जनजातीय गौरव दिवस के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली पहुंचेंगे। इसके बाद एक जनसभा को भी प्रधानमंत्री संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री के प्रस्तावित Jharkhand दौरे को लेकर राज्य में सत्ताधारी पार्टी झामुमो, कांग्रेस और राजद की ओर से बयानबाजी शुरू हो गई है। झामुमो कांग्रेस ने तो पीएम से उलिहातू की धरती से ही आगामी जनगणना में अगला सरना धर्म कोड की घोषणा करने की मांग कर दी है। वहीं एचईसी को बचाने के लिए पैकेज की भी उम्मीद जताई है। अब सवाल यह उठता है कि आखिर झामुमो और कांग्रेस ने पीएम के Jharkhand दौरे के समय सरना धर्म कोड की मांग क्यों तेज कर दी है। घर में बर्बाद हो रही हैं दवाइयां तो सदर अस्पताल में करें जमा। कई बार लोगों के घरों में दवाएं बिना उपयोग के ही बर्बाद हो जाती है। अंत में लोगों को वैसी दवाएं फेंकनी पड़ती है, लेकिन अब ऐसी दवाओं को एक जगह जमा करने के लिए Ranchi सदर अस्पताल प्रबंधन ने पहल की है। दरअसल Ranchi सदर अस्पताल के मुख्य गेट पर एक मेडिसिन डोनेट बॉक्स लगाया गया, जिसमें कोई भी व्यक्ति अपने घर में बर्बाद हो रही दवाएं इस बॉक्स में डाल सकता है। लाइफ सेवर संस्था के सहयोग से सदर अस्पताल की ओर से यह बॉक्स लगाया गया है, जिसमें आम लोग आकर अपने घर में बर्बाद हो रही दवाओं को जमा कर सकता है। Ranchi के शमसूल हत्याकांड में तीन अपराधी गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के नगड़ी इलाके में हुए शमसूल हत्याकांड में शामिल चार अपराधियों में से तीन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। नगड़ी इलाके में 3 नवंबर को ढाबा संचालक शमसूल की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। बता दें, Ranchi के नगड़ी थाना क्षेत्र में ढाबा संचालक शमसूल की गोली मारकर हत्या के मामले में पुलिस को महत्वपूर्ण कामयाबी हासिल हुई है। हत्याकांड को अंजाम देने में शामिल तीन अपराधियों को Ranchi पुलिस के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया। इस मामले में मुख्य अभियुक्त आर्यन लंगड़ा है, जो अभी तक फरार चल रहा है। दिवाली छठ को लेकर प्रशासन हाई अलर्ट। Ranchi में दिवाली से लेकर छठ पूजा तक सुरक्षा को लेकर पुलिस हाई अलर्ट पर रहेगी। Ranchi में कई स्थानों पर हाल के दिनों में हुए आपराधिक वारदातों को देखते हुए सुरक्षा के विशेष प्रबंधन किए गए हैं। सभी चौक चौराहों पर जहां चेक नाका तैयार किए गए हैं, वहीं हैवी पेट्रोलिंग की व्यवस्था की गई है। शहर के होटलों का औचक निरीक्षण किया जा रहा है। यह सिलसिला छठ पूजा तक जारी रहेगा। गत दिनों Ranchi एसएसपी चंदन सिन्हा ने डीएसपी और थाना प्रभारियों के साथ शहर का भ्रमण कर चोरी और छिनताई के कुल बावन हॉट स्पॉट चिन्हित किए थे। हजारीबाग में मिलावटी शराब भरा जा रहा है पानी। शराब पीने वालों की परेशानी कम होने का नाम नहीं ले रही है। उपभोक्ता शराब की दुकानों पर सेल्समैन द्वारा प्रिंट से रेट से अधिक वसूली की मनमानी से परेशान थे। अब एक नई तरह की परेशानी सामने आ गई है। सरकारी दुकानों पर मिलावटी शराब बेची जा रही है। ब्रांडेड शराब की बोतलों के ढक्कन खोलकर कुछ शराब निकाल ली जाती है और पानी डाल दिया जा रहा है।
इसके बाद बोतल का ढक्कन लगा सील कर बेची जा रही है। यह शराब पीने पर नहीं चढ़ रही। सेल्समैन द्वारा पानी मिलाकर शराब बेचने के मामले को उत्पाद विभाग ने संज्ञान में लिया है। धन्यवाद।